फॉम दे फॉलिंग टेन देखिए फॉलिंग इंफर्मिशन पीपरे कैश फ्लोव स्टेटमेंट असेट्स निविटी जे दिया अधिशन इंफर्मिशन में दिरिंग निदी निदी तरी दिदिन हामच फिफ्टी थाउजन अधिशनल शेर वाट रुपीज कितने का पर्चिस करें वन लाक यह अलड़ी दिया ना तो यह दुबारा नहीं लेते अधिशनल शेर कामाउंट दिरिंग दाइयर कंपनी कितना पर करें टैक्स 45,000 टैक्स अलड़ी यहाँ पर मेंचन है तो यह वाला टैक्स नहीं लेना हूं टैक्स ओनली अच्छह डिविदेंट भी दिया तो डिविदेंट भी नहीं लेना किंग उपर एक बार प्रविजन फ्र टैक्स आजिए तो नीसे दिविदेंट और मोर् टैक्स दोभी अमांट नहीं लेते हूं क्या है करें दो भी好好 यहाँ पर Сंद करां तोसलिए दो भी अमऌन यहाँ पर नहें ले फिर नहीं उक्राइब उपर अगर एक भी दिया ताइस तो नीचे डिवेनेंट और टाइस की इंटी दो भी इंटीस कट करते हैं इंके दोनों ब्रादर से रहे समझे आना उसको और वन लाग भी शेर से सिफ उपर की इंफरमेशन दिया वो इंफरमेशन के साब से प्रॉब्लम यहापर अटीन करना प्रॉफित कितना है 50 & 52, 2000 का नेट प्रॉफित है हा मच नेट प्रॉफित 2000 कैश फिर्म, कैश फ्लो स्टेटमेंट of x, y, z x, y, z लिमिटेट 1993 देन वन बाई बन सिक्वेंश ओडर में आ जाओ पर एकुदी शेर 5 था, अब 6 हो गया मिस अमाउंट बढ़ गया, कैसे बढ़ता, issued of shares plus issued of shares how much, 1 lakh next general reserve 20 था, 40 हो गया तो reserve में पैसे दाले, means cash आया plus general reserve how much, 20,000 next debentures फिले 2,30,000 था, अब कम बत शो करा, कम शो करा, means payment में cash चले गया minus redemption of debentures redemption of debentures how much redemption 1,10,500 loan from loan from SBI SBI के पास से जो लोन था, उसको 20,000 पे कर जे, let's show करा, means paid minus SBI loan how much next credit cards, credit cards पहले 71 था, अब कितना 80 है, extra हो गया, means payment नहीं, तो cash अपने पास रहे गया, plus increase in credit cards increase in credit cards, how much, 8,500 provision for taxes कुछ नहीं है, equal है, शोर दो, fix asset नीचे कोई depression भगरानी है, तो fix asset direct देखो, 2,00,000 था, अब 4 हो गया, तो क्या करे, sale करती है, less so I mean, sale, sale करने से, amount I in the, plus, sale of assets, sale of assets how much okay, यहाँ पर और एक है, sale of investments ठीक है, depreciation है, sale of assets, how much 2,00,000 ठीक है, depreciation भी दाल सकते है, sale of assets भी दाल सकते है, उसको कोई problem नहीं है, next उसके बाद, stock कितना है, पहले 2,00,000 था, 120,000, stock कम हो गया ना, payment आगे, sale हो गया, stock plus, decrease in stock how much it's a 80,000 ठीक है, next debt hours के पाद से पहले 30 था, अब 140 आना है, ज्यादा पैसे आना है, मतरा पैसे नहीं मिले पैसे नहीं मिले, means, minus, increase in debt hours 1,10,000 ठीक है, debt hours के बाद, cash दिया आने, उसका इन्वेस्मेंट पहले कुछ नहीं थी, अब इन्वेस्मेंट दिया, तो इन्वेस्मेंट है, पैसे क्या होगे, चलेगे, minus, investment, purchase, made, how much, 2,00,000, next, goodwill पहले 87 था, अब goodwill काम होगा, तो अब goodwill काम होगा, तो cash, jeb से कुछ पैसे एगे, नहीं के, तो plus goodwill, कितना है वो, 7,000, any additional amount, no, 37,000, 29,000, कि अगर इसको, assets को, आप, sale of assets दाल सकते हैं, या फिर depreciation बिलके यहां पर दाल सकते हैं, कोई problem नहीं होती, depreciation बिलके भी दाल सकते हैं, 8,500 प्लस 80,000, मिनस 1,10,000, 21,500 का, तिल लस में आ रहा, तो 29 से मिनस कर दो, 7,500, ठीके? How much? 7,500, अचा, इसमें, Goodwill कितना है, Goodwill 13,000 है, Okay, Goodwill Difference चेकर है, तो 13,000 आ रहा, Next, आपको जो amount आएंगा, General Reserve कितना है, 30,000 है, Okay, Depreciation, और एक चीज़ है आपर, वो यह है कि, Dividend कितना है, यहां Tax दी आना, तो Income Tax शोड़ दो, लेकिन Dividend ले लो हैंपर, यह Cash Flow Statement है, क्योंकि Dividend पे कर दिया, तो यहां पर लियो, Dividend, Dividend, कितना है Dividend? 50,000 और वासेट्स को यहां पर Depreciation बलके दाल सकते, कोई प्राब्लम नहीं है, लेकिन यहां पर भी दाले तो चलता, उपर दाले तो प्राब्लम भी Correct आता, उसमें कोई मिसला नहीं है, कि सारी, 50,000 यहां यहां, 50,000, 60, 70, 80, 83,000, 2008 करे तो 85,000, 85 में से 21, change minus करो, 85,000 minus 21,500, 63,500, अगर आप Assets को उपर Depreciation मिलके दाले तो 2,63 आता, जो Question में Answer आ रहा, वैसे भी दाल सकते हैं, कोई प्राब्लम नहीं है, यहां पर भी कर सकते हैं, तो यह तो 0 हो गया, तो Answer आना है आपको 63,500 ही आना है, Answer, ठीक है, फिर उसके बाद, यहां पर, यह प्लस 1 है, माइनस 1 है, प्लस में से माइनस निकाल देए, यह 10,000 बच्चा 30,500, माइनस का रहाना, 30,500, तो इसमें से 30,500 माइनस करो, 30,000, 33,000, प्लस में बचरान से, ठीक है, इसके बालेंगे, अचा आने और एक चीज़ एक है यहां पर, 30,000 नहीं, अल्रडी डिविदेंट अपन पे कर दिये न, तो जानी कि 1,00,000 उनके पास से पैसे लेके आए, और 50,000 का डिविदेंट पे करें अपने, तो सेफ और से 50,000 अपने को मिलेंगे, यह बाकि 50,000 कैश में चले गया न, तो इसलिए, अब देखिए 1,10,000, और क्या वो 500 भी है, प्लस 20,000, माइनस 50,000 का है, प्लस का अमाउंट है, तो 80,500, कुनसा अमाउंट है, माइनस का, अपने को पर आंसर कितना आ रहा, 63,500, तो आंसर उल्था, माइनस 17,000 आ रहा, कितना आ रहा, माइनस 17,000, इसको बलेंगे, कैश, दूरिंग दे यर, कैश दूरिंग दी, यर, हमाच 17,000, इस मेंसे, प्लस ओपनिंग एश, ओपनिंग एश कितना है पने को, 55,000 ओपनिंग एश, 55 ओपनिंग एश, फिटी, माँट पने है, माँट किदेन पैमाँटते 3,000 esta अचयाग था, इसको बलेंगे, कैश इटता इन, कैश इटता, कैश इटता,